हेलो दोस्तों, फिर से एक नया ब्लॉग में आप लोग का स्वागत है। आज हम किचन में हैं और किचन का ही कुछ आप लोग के बारे में बात करेंगे और दिखाएंगे। और मतलब ऐसा चीज़ जो पूरा दुनिया में हर घर में वो चीज़ को खाया जाता है, पकाया जाता है। विशेषकर हम लोग का यहाँ भी इंडिया में भी प्रायः घर में वो चीज़ को, प्रायः घर में ही वो चीज़ बनता है और वो चीज़ है roti. <clears throat> roti तो सभी खाते हैं, लेकिन जिस roti को आप खा रहे हैं कहीं वो roti आपके लिए बीमारी का घर तो नहीं बन रहा है। वो भी छोटा मोटा बीमारी नहीं, बहुत बड़ा बीमारी है। ये मैं नहीं कर रहा हूँ, ये वर्ल्ड रिसर्च के, के आधार पर है। और वो बीमारी होता है cancer जैसा या दिल का बीमारी, ऐसा कुछ होता है। लेकिन आप उसको अगर सही तरीका से बनाएंगे तो आप उस बीमारी से बच सकते हैं। और वो सही तरीका बनाने का विधि चलिए देखते हैं। और सही तरीका से बनाएंगे, soft भी रहेगा और बढ़िया से फूलेगा भी। ठीक है, वही roti बनाने का आज सही तरीका को देखेंगे और roti भी soft रहेगा। ठीक है, चलिए वीडियो में बने रहिए, फिर दिखाते हैं। आप फिर उस तरीका से बनाएंगे तो बीमारी से भी बचे रहिएगा। ठीक है, वीडियो में बने रहिए। देखिए, सबसे पहले aata ले लिए हैं। आप अपना घर के अनुसार aata निकाल सकते हैं। और इसमें आधा चम्मच से भी थोड़ा कम इसमें नमक डाल देंगे। नमक को अच्छा से मिला देंगे। इससे aata भी soft रहेगा और roti भी soft रहेगा।
वीडियो को पूरा देखिएगा तब समझ में आएगा। ठीक है, वीडियो में बने रहिए।
इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको गूंधना है। एक बार में पानी ढेर सारा नहीं डालना, नहीं तो गिल्ला हो जाएगा। aata और पानी को थोड़ा थोड़ा करके मिलाना है।
थोड़ा थोड़ा पानी डाल के अच्छा से, खूब अच्छा से इसको गूंधना है। पानी का बढ़िया मिश्रण रहेगा तो बहुत soft और फूला हुआ roti मिलेगा। ऐसे घुमा घुमा के खूब अच्छा तरह से मिलाना। देखिए अभी कड़ा है roti, अभी भी इसमें इसमें अभी और पानी चाहिए, थोड़ा थोड़ा पानी, थोड़ा समय दे के आटा को गूंथना है। ये नहीं कि जल्दीबाजी में गूंद गांध के हटा दिया, वैसे नहीं। अगर बढ़िया soft और फूला हुआ roti चाहिए तो आटा गूंधने में थोड़ा समय देना पड़ेगा। आटा को गूंदते रहना है, तब तक गूंदते रहना तब ताकि उसमें एकदम देखिए चिकनापन आ जाए आटा में। देखिए ये इसमें पूरा चिकनापन आ गया है। अब देखिए बर्तन में भी बर्तन में भी वैसा आटा नहीं लगा है ना हाथ में, देख लीजिए। ऐसा गूंथना चाहिए आटा। अगर आपका बर्तन में पूरा लटकता है, हाथ में भी पूरा लटकता है, समझ लीजिए आप अच्छा तरह से आटा गूंथते नहीं। देखिए इसमें पूरा चिकनापन आ गया। और देखिए पूरा बढ़िया एकदम, ज़्यादा गीला भी नहीं है और ज़्यादा कड़ा भी नहीं है, ठीक पर है। इसमें हल्का सा हल्का सा इसमें हाथ में तेल लेके ऊपर से लगाना है, फिर थोड़ा सा हल्का सा गूंदना है ताकि सूखे नहीं आटा। कल ऊपर से लगाना है आटा, कच्चा मतलब सूखा हुआ आटा में नहीं लगाना है तेल को। जब गूंद के कंप्लीट हो जाएगा तब तेल लगाना है।
अब इसको 10 मिनट के लिए ढक के रख देना है। ताकि ये और soft हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, वीडियो में बने रहिए। अभी इसको 10 मिनट तक हम लोग छोड़ देते हैं। 10 मिनट हो गया दोस्तों, ये देखिए, देखिए आटा पूरा चिकना और पूरा soft हो गया है। अब इसका लोइया बनाते हैं, उसके बाद इसको चकला में बेल के roti बनाते हैं। ये रहा आटा गूंदने का प्रोसेस। ठीक है, वीडियो में बने रहिए। अब tava को गैस में चढ़ाते हैं और गर्म होने देते हैं। उसके बाद लोइया बनाए हैं उसको देखिए, लोइया इतना बड़ा बड़ा लोइया बनाए। अब इसको बेलते हैं। हल्के हल्के हाथ से दबा के बेलना है, वो अपने आप वो घूमने लगेगा। देखिए, और जो सूखा आटा है उस उसको भी ऐसे तो है नहीं, लेकिन फिर भी झाड़ देने से अच्छा रहता है। देखिए कैसे बेला, कमेंट करके ज़रूर से बोलिएगा। इधर भी ये tava गर्म हो गया है। आप अपने अनुसार मोटा पतला बेल सकते हैं। मेरा ज़्यादा मोटा भी नहीं है, ज़्यादा पतला भी नहीं है। फर्स्ट तरफ जैसे बबल्स आने लगेगा, फर्स्ट तरफ पलटी कर देना है और आंच को हल्का कम कर देना है।
और उसका दूसरा साइड ब्राउन होने तक, हल्का हल्का ब्राउन होने तक पकाना है। और जिधर फर्स्ट तरफ बबल्स हो गया था उस साइड फिर देखिए ऐसा ब्राउन हो गया है। अब इधर करके देखिए हल्का हल्का कपड़ा से tava में ही फुलाना है। यही रहा, tava में फुलाइएगा, ये प्रोसेस से फुलाइएगा तो आपको कोई बीमारी नहीं होगा। देखिए दोनों तरफ से अच्छा से तरह से पक गया, फूल भी गया है। गैस का इस फ्लेम है, इसमें नहीं पकाना है, tava में ही फुलाना है, गैस का फ्लेम में नहीं फुलाना है। ये तरीका से आप अगर पकाएंगे तो आपको कोई बीमारी नहीं होगी। यही टाइप का तरीका से पकाइए और roti भी पूरा soft और दोनों तरफ से खूब बढ़िया से पक जाता है, कच्चा कहीं भी नहीं है। देख लीजिए। जो बीमारी के बारे में मैंने बोला वो बीमारी मैं अपने तरफ से नहीं बोला, वर्ल्ड रिसर्च सेंटर ये बीमारी का पता लगाया कि डायरेक्ट गैस का फ्लेम से पकाने से ऐसा केमिकल रिएक्ट होता है जिससे ये बड़े-बड़े बीमारियां होती है। अगर आपको यकीन नहीं है तो गूगल में सर्च करके देख सकते हैं। यही वाला विधि से roti बनाइए और अपना परिवार को स्वस्थ रखिए। आप सुने होंगे पहले cancer जो सिगरेट पीता था, खैनी खाता था, गुटखा होता था, वही लोग को ज़्यादा होता था। हम लोग वैसे ही सोचते थे कि वो सिगरेट पी रहा, खैनी खा रहा उसको, या दारू पी रहा उसको cancer होगा। लेकिन आप देखते होंगे आम पब्लिक को भी अभी cancer होता है। कुछ ना कुछ कारण ये भी है, हो सकता है। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद। और चैनल में नए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, सबको को बाय बाय।